एक लाग उननीस हजार एक्सोरूम से स्टार्ट हो जाती ये तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक्स्ट्रीम की हमें बेजिंग देखने को मिल जाती है साती ही मैं हिरो की भी बेजिंग दिखती है और एक खुबसूरा सक कलर कॉम्बीनेशन दिया गया है अब यदि पीछे साइड में बात करूँ तो यहाँ पे काफी अच्छे स्टैल मिलती है आप एक बार पूरा वॉकराउंड देख लीजे कि गाड़ी की लुक्स कैसी है कैसी दिखती है हीरो की एक्स्ट्रीम यहाँ पे 160R जितने CC का इंजर ने उसकी बेजिंग दी गई है यह अब दिखने को मिलेगा जिसे led में फ्लेस किया गया है यहाँ पे हिरो की लोगों के साथ में माश्ड में काफी अच्छी प्लेस्मेंट डिजाइन प्लेस की गई है चलिए बात कर लेते इसके नीचे साइड में यहाँ पे हमने टायर साइज देखने को मिल जाता है», जो की हमें डिसब्रेक देखने को मिल जाता है साथी में ABS की बेजिएंग रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाते हैं场 काफी लुक दे रही है आप फ्रॉंड से भी देखो कितना प्यारा लग रहा है कारवन फिनिश मल जाता हैं तो यहां पे प्लाइट लोगा जाती है यहां पे हमें और हे मिल जाता है तो पर फोल्ट यहां पर हमें यह बहुत अच्छा switch मिल जाता है कट आफ भी हैं मिलता है स्ठाइड भी अहां साथिम उसके बाद बाजू में हैजार्ड लाइट की भी ऑप्शन दी गई है जिससे चारों इंडिकेटर्स ओन हो जाते यहां पे हमें फ्यूल टेंक मिल लाता है जो की बहुत अच्छा तो ने लेकिन नॉर्मल सा डिजाइन जादा कुछ नहीं है लेकिन इस पर बहुत जादा सूट कर रहा है अब यदि मैं इसके इंजन के बात करूँ तो इसमें हमें 163cc का इंजन मिल लाता है साथी में नीचे में यहां पे हमें बहुत अच्छे से हॉन की प्लेश्मेंट गी है जिसका साउंड बहुत प्यारा है अब यदि मैं इसके बैक साइट की बात करूँ तो यहां पे मिल जाता है अब यदि मैं इसके लास्ट में बात करूँ तो एक बहुत प्यारा साथ इसका stop line में मिल जाता है साती में यहां पर grab handle बहुत अच्छा दिया गया है यहाँ पे यणलोग बहुत प्यार लग रह energíaया काट ए कपल बाई करिये यहाँ यह डिक carbon अगए अगर मैं इससे थे तार साइज की बात